कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका अर्जुन खडगे का बीजेपी पर हमला बीजेपी साज़श के तहट उठा रही है बार बार सवाल दस दिन पहले दिये बयान पर सवाल क्यूं खडगे ने पूछा है भारती जन्ता पारी से राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के निमंत्रण को अस्वीकार करने पर बीजेपी की और से जारी बयानों पर कॉंग्रेस के राष्ट्रे अध्यक्ष मलिका अर्जुन खडगे ने कहा है आस्था रखने वाले लोग कभी भी अयोध्या जा सकते हैं उन्होंने कहा कि बीजेपी साज़िश के तहट बार-बार ये सवाल उठा रही है मैंने तो करीब दस दिन पहले ये कहा था फिर भी बीजेपी पलट-पलट कर वही सवाल कर रही है यह एक कांश्परेस ही है बीजेपी की और बीजेपी यही बाह मुद्दय को बार-बार उठा रही है मैं तो दस दिन पहले बोला हूँ फिर अब क्यों उठा रहे हैं तो यह हमारा जो है किसी को दुख पहुंचाना किसी रिलीजन किसी धर्म को किसी गुरू को यह हमारा जिर्फ है कि मोदी जी जन्ता के लिए अनेंप्लामेंट में क्या काम कर रहे हैं इंफलेशन के बारे में क्या कदम उठाएं बीजेपी खड़गे के बयान के बाद से ही कॉंग्रेस को सनातन धर्म विरोध पार्टी बता कर हमले कर रही है कॉंग्रेस के ओर से प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने की नियोध को ठुकराने की बीच बड़ी ख़बर सामने आई है जा कॉंग्रेस नेता इम्रान मसूत का भगवान राम पर बड़ा बयान हम सब राम के वंचर्ज हो यह कहना है इम्रान मसूत का राम हम सब के आराध है या रसस बीजपी का आयोजन है ये भी इम्रान मसूत की उससे कहा गया राम लला की प्राण प्रतिष्ठा का न्योता ठुकराने वाली पार्टी कॉंग्रेस के नेता इम्रान मसूत ने भगवान राम को अपना आराध्य बताया है दूसरी और AIMIM अध्यक्ष असदूदी नोवेसी ने कहा कि वो हमेशा 6 दिसम्बर का जिक्र करते रहेंगे उन्होंने कहा कि अगर 6 दिसम्बर नहीं होता तो क्या होता स्पी अध्यक्ष अकलेश यादव ने जहां कहा है कि उन्हें राम मंदर का नियोता ही नहीं मिला तो वहीं कॉंग्रेस नेता सुप्रिया श्री नेत ने राम मंदर का नियोता ठुकराने पर क्या सफाई दी है चलिए आपको हम सुना देते हैं मैंसे जो लोग उस दिन नियोते की बात कर रहे थे कि आपको नियोता दिया गया है कोई देने आया है मैं आप भी उस साथी से कहना चाहता हूं कि कम से कम उस कोरियर की रिसिप्ट हमें दिलबाद है उस कोरियर की जिस कोरियर चला है उसकी रिसिप्ट देदोगे तो हमें आसानी होगी उस तक पहुँचने में और जानकारी हासिल करने में देश के चार शंकराचारियों का है जो चार शंकराचार हैं जब उन्होंने निर्णाय लिया कि वो योध्या नहीं जाएंगे यह अक्रुष क्यों नहीं आया यह आहत क्यों नहीं हुए तो धार्मिक चीजों में धार्मिक अनुष्ठानों में राजनिती करना सरवता गलत है हम कहा जाने से मना कर रहे है हम 22 तारिक को और ये बात हमारे अध्यक्ष ने कही है हम 22 तारिक को जो अयोध्या में मोदी जी के नाक के नीचे मोधी जी की प्रेजेंस और RSS संग के प्रमुख की प्रेजेंस में हो रहा है उसमें नहीं जा रहे हैं जहां हमारे शंकराचारे नहीं जा रहे हम जो विबत्स राजनीती की जा रहे हैं उसका हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं और अजबीच कॉंग्रिस को आचार्य प्रमोद कृष्णम की नसीहत भी सामने आ गई है राम को किसी राजनेतिक गल्द से जोड़ना सही नहीं कॉंग्रिस अपने निर्णे पर पुनर विचार करे दरसल कॉंग्रिस ने प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होने की नियोती को जुकराया उसी पर ये बड़ा बयान सामयाद है कि कॉंग्रिस के राममंदिर प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम में जाने का नियोता ठुकरानी के बाद कॉंग्रिस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम काफी नाराज है प्रमोद कृष्णम ने कॉंग्रिस नेताओं को नस को ठेज पहुचाने वाला है अभी भी वक्त है कॉंग्रेस नेता संभल जाएं पहली बात राम को किसी दल से जोड़ना ठीक नहीं दूसरी बात यह कि मैं कॉंग्रेस के नेता के रूप में अध्या नहीं आया हूं मैं राम भक्त के रूप में अध्या आया हूं और जिन पावन अफसर पर इस तरह की घटिया बयानबाजी और घटिया राजनीती की निंदा करता हूं